गाइस, क्या आप भी बनना चाहते हैं Computer Expert? दोस्तों, कंप्यूटर की दुनिया में आप आगे जाके अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में कुछ ऐसी ट्रिक मैं आपको बताऊं, कुछ ऐसे तरीके बताऊंगा जिनसे आप जो है अपने कंप्यूटर करियर को स्किल करके आगे जा सकते हैं और कंप्यूटर की आगे दुनिया में अपना करियर अच्छे से बना सकते हैं। चाहे फिर आपको किसी भी तरीके का सॉफ्टवेयर डिज़ाइन करना हो या फिर किसी भी तरीके का जो है फंक्शन डिज़ाइन करना हो, एप्लीकेशन बनाना हो या फिर माइक्रोसॉफ्ट के बारे में कुछ मतलब उसमें कुछ बनाना हो, तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में आपको बताऊंगा कि Computer Expert आप कैसे बन सकते हैं, कंप्यूटर के मास्टर भैया कैसे बन सकते हैं, मतलब कि सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने के लिए मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखने देखते रहना। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुजीत मौर्य और आप सभी का Technical Sujeet यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कंप्यूटर चलाना तो कोई नॉर्मल बात नहीं है, लेकिन कुछ लोग जो है कंप्यूटर की बेसिक चीज़ें जानने लगते हैं। उन्होंने सोचा है कि भाई मैंने महारत हासिल कर लिया, मैंने पूरा Computer course कर लिया है। तो अगर आपने केवल बेसिक चीज़ें सीखी हुई हैं तो आप भैया कंप्यूटर के मास्टर नहीं हैं। तो बेसिक चीज़ों में बेसिकली अगर आपको बेसिक चीज़ें भी नहीं पता है, मान लीजिए कि कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर एक टेलीविज़न की तरह होता है, बस इतना आपको पता है। कंप्यूटर एक टीवी की तरह होता है, इतना बस पता है, बाकी इसके बारे में कुछ भी नहीं पता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कंप्यूटर के जो बेसिक नॉलेज है उनको आपको सीखना पड़ेगा, उनको पढ़ना पड़ेगा। चाहे तो आप इंटरनेट का सहारा ले सकते हैं या फिर आप चाहें तो अपने कॉलेज से पढ़ाई कर सकते हैं, क्योंकि आजकल स्कूल कॉलेज में जो है Computer course आ चुका है, तो कंप्यूटर की पढ़ाई जो है कॉलेज से भी कर सकते हैं, स्कूल कॉलेज से भी कर सकते हैं। तो कंप्यूटर की बेसिक में आपको सिखाया जाता है कि जैसे विंडो क्या है या फिर कंप्यूटर को कैसे शट डाउन करना है, कैसे स्विच ऑन करना है और उसके बाद में उसमें रिफ़्रेश कैसे करना है। मतलब कि जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपको कंप्यूटर में सिखाई जाती हैं, जो बेसिक चीज़ें हैं। अगर आपको कंप्यूटर का केवल सी पता है, बाकी प्यूटर पता ही नहीं है, तो तब ये सिखाया जाता है। अब उसके बाद में अगर आप थोड़ा और हार्ड पे जाएंगे तो उसके बाद में आपको अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बताया जाएगा, जैसे कि विंडोज़, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, इनके बारे में बताया जाता है। विंडो कैसे इंस्टॉल करना है, मतलब कि थोड़ा हार्ड बताया जा, जाए जाता है। सॉरी यार, थोड़ा मैं लड़खड़ा गया। मतलब कि थोड़ा सा आपको हार्ड इसके बाद बताया जाएगा। जैसे कि आपने बेसिक चीज़ें सीख ली हैं, उसके बाद में थोड़ा सा हार्ड वे पे चलेंगे, वो आपके अध्यापक जो है हार्ड तरीके से पढ़ाएंगे, मतलब उससे हाई लेवल का जो है कोर्स आपको कराएंगे। तो आपको सबसे पहले बेसिक कोर्स करना है, उसके बाद में विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में वो लोग पढ़ाएंगे। उसके बाद में क्या पढ़ाएंगे आपको मैं बताता हूँ। उसके बाद में वो लोग कंप्यूटर के अलग अलग सिस्टम के बारे में बताएंगे, जैसे कि किसी भी सॉफ्टवेयर को डिज़ाइन करना हो गया, एप्लीकेशन बनाना होगा। वैसे तो अगर आपको फुल Computer course करना है तो मैंने एक वीडियो अपलोड करके रखा हुआ है, तो मेरे चैनल पे जा सकते हैं, देख सकते हैं Computer course kaise karen, 10वीं या फिर इंटर के बाद में Computer course kaise karen, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों मान लीजिए कि अगर आपने बेसिक कोर्स कंप्लीट कर लिया, उसके बाद में आपको क्या करना है, फिक्स कंप्यूटर प्रॉब्लम। अगर आपके फैमिली में या फिर आपके रिलेटिव में आपके क-, किसी भी कंप्यूटर में जो कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो आप उसे अपने आप से ठीक करने की कोशिश कीजिए। आप जितना उसके बारे में जानते हो, उस प्रॉब्लम के बारे में, आप उतना उस कंप्यूटर की प्रॉब्लम को फिक्स करने की कोशिश करेंगे तो आपका जो है स्किल और आगे बढ़ेगी, आपका जो है नॉलेज ऑटोमेटिकली जो है बाहर बढ़ेगा। उसके बाद में बात आती है रेगुलर रीड कंप्यूटर आर्टिकल्स। आपको कभी भी जो है आपको ये नहीं सोचना है कि मैंने जो है कम Computer course कर लिया है तो मैंने महारत हासिल कर ली है, मैंने पढ़ाई पूरी कर ली है। तो आपको क्या करना है, रेगुलर रीड कंप्यूटर आर्टिकल, मतलब कि आपको रोज़ाना जो है कंप्यूटर के जो नए नए आर्टिकल्स हैं, चाहे तो आप बुक्स, बुक से पढ़ सकते हैं, मतलब किताबों से पढ़ सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इंटरनेट का सहारा ले सकते हैं, आप चाहे तो हमारे चैनल का भी सहारा ले सकते हैं। हमारे चैनल पे भी Computer course इसी तरीके से पढ़ाया जाता है। उसके बाद में है, इसका मतलब होता है कि आपने जो भी ज्ञान आपके अंदर छुपा हुआ था वो आप दोस्तों उसको नए नए अंदाज में पढ़िए। जैसे कि विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं आप लोग, जैसे कि सीडी से विंडोज़ नॉर्मली इंस्टॉल होता है, और किससे होता है, पेन ड्राइव से होता है, पेन ड्राइव से कैसे होता है उसके बारे में जानने की कोशिश कीजिए, समझ रहे हो। तो इस प्रकार से जो है रेगुलर रीड कंप्यूटर आर्टिकल का मतलब यही होता है। उसके बाद में आता है, अब आपको जैसे कि आपने ये सब बेसिक वगैरह कोर्स कर लिया, अब आपको क्या करना है, अब आप अगर आपको एक डिग्री हासिल करनी है कंप्यूटर की तो आप कौन सा कोर्स करें भैया। तो कंप्यूटर की डिग्री हासिल करने के लिए आपको करना क्या है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग कर लेना है। अब कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग क्या है, तो ये दोस्तों एक अलग तरीके की पढ़ाई होती है और उसके बाद में जो है आपको जब आप इसका एग्ज़ाम दे देंगे तो आपको कंप्यूटर की डिग्री मिल जाएगी। उस डिग्री को ले जाकर आप किसी भी कंपनी में जो है काम वगैरह, मतलब कि अच्छे खासे जो है काम वगैरह मिल सकते हैं आपको। तो कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग का यही फ़ायदा होता है। उसके बाद में कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग करने के बाद आपको मास्टर डिग्री पूरा कर लेना है। और मास्टर डिग्री अगर आपकी पूरी हो जाती तब तो भैया आप किसी भी कंपनी में जाके हाई लेवल पे इंटरव्यू दे के जो है आप नौकरी कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी जो है आपकी नौकरी लग सकती है अगर आप मास्टर डिग्री को कंप्लीट कर लेते हैं।
अगर आप मास्टर डिग्री कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद में अगर आप कंप्यूटर के बारे में और भी पढ़ना चाहते हैं और भी नई नई जानकारी जानना चाहते हैं तो आपको डोंट स्टॉप लर्न, मतलब कि आपको कभी भी ये नहीं अपने ऊपर सोचना है कि मैंने मास्टर डिग्री कर ली, मैं तो कंप्यूटर का जो है कीड़ा बन चुका हूँ, मतलब कंप्यूटर के बारे में सब कुछ जानने लगा हूँ। तो आपको ये कभी भी नहीं सोचना। आपको जो है रेगुलर कंप्यूटर की पढ़ाई करते रहना है, भले आप मास्टर डिग्री कर लें, उसके ऊपर की डिग्री कोई भी कर लें, लेकिन अगर आप रेगुलर अगर आप कंप्यूटर के बारे में नई नई खोज करते रहेंगे, मतलब कंप्यूटर पे बैठे रहेंगे और उसमें जो है नए नए एक्सपेरिमेंट करते रहेंगे, तो आपकी जो है पढ़ाई की स्किल और बढ़ेगी और उसके बाद में आप जो है अच्छे से आप अपना कंप्यूटर की दुनिया में करियर बना सकते हैं। और करियर बना लेने के बाद आप अच्छे से अपने आप को Computer Expert समझ सकते हैं। तो यही होता है Computer Expert की ज़िंदगी, मतलब कि Computer Expert की पढ़ाई। अगर आप Computer Expert बनना चाहते हैं तो मेरी इन बातों का ज़रूर ध्यान रखिएगा, ताकि आपको जो है अगर भविष्य में कभी भी दिक्कत आए तो आप मुझसे कांटेक्ट करेंगे, ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी दिए रखा है मैंने डिस्क्रिप्शन में। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।